देश भर से मजदूर, करमचारी, खेतिहर मजदूर और किसान 28 और 29 मार्ट को आम हर्ताल कर रहे हैं यहाँ एक राश्ट्रियस तर की हर्ताल होने जा रही है जहां इंडास्ट्रिल वोकर्ज और विभिन्न सेवा शेत्र के करमचारी शहरों में हर्ताल पर रहेंगे किसान और खेतिहर मजदूर गाओं में एक ग्रामीन बंद का आयोजन करेंगे इस विडियो में हमने इन सभी वर्गों के नेताओं से बात की और उनकी मांगों को जाना सबसे पहले सुनते हैं All India Federation of Anganwadi Workers and Helpers की महासचिफ A.R. Sindhu को जिन्होंने देश की आशा, आंगनवाडी और मिद्डे मील कारवरताओं की चिंताओं और मांगों पर रोशनी डाले देश भर में आंगनवाडी, आशा, मिद्डे मील वर्कस जो है जो देश की जो बुनियादी सेवाएं है जो खाद्य सुरेच्छा का और स्वास्ति सुरेच्छा के लिए जो सरकार की स्कीमें है उसको इलागू करने वाले जो देश की जो 60 लाग वर्कस है और उसमें से 99 परसंट जो महिलाएं है तो वो उनके आंदोलन बहुत ज्यादा चल रहा है दो साल में जो कोरोना काल के अंदर में बुनियादी जो सेवाएं हैं एक खाद्य सुरेच्छा का जो बच्चों को माओं को खाने का जो प्रोविशन है सप्लिमेंटरी न्यूट्रिशन का वो खर-खर पहुंचाने का काम किया क्योंकि स्कूल है आंगनवाडी सारे बंद थ किया है और जो स्वास्ते सुविधाये हैं और कोरोना का क्या जो ड्यूटी है कोरोना का जो पेशेंस को पैचानना उनको अस्पितल में ले जाना से लेके जो अभी तो ये वाक्सिनेशन तक का का काम किया है अपने जान को जो खिम में डालके ये प्रशर वार्क का प्रशर और उसके साथ में जो सरकार की उल्टी सीधी जो भी नीतियां चल रहे है डिजिटाइसेशन का और उटपूट डेने का और रिपोर्टिंग देने का एक काम का लोड बहुत ज्यादा है बारा बारा घंडे से सोला घंडे तक तो है कोरोना काल में ड्यूटी किया है और बहुत ज्यादा आंदोलनों में आने पर लोग मजबूर हो गया है और जैसे हम देख सकते हैं बहुती जो बहादूरी के साथ में लड़ाइएं चल रहे है राज्य सरकारों को भी इनके मांगों पे पर कुछ ना कुछ देना के को भी उसको मजबूर कर रहा है लेकिन इसके साथ-स कि आद्र सरकार यह बुनियादांस को निजी करने के लिए यह सेवा हों के जो भजट है उसमें बार बार कटोटी कर रहा है और खांद्य नहीं है अब इसके खिलाफ में और इसके खिलाफ में और केंद्र सापने जो बुनियादी जो अधिकार है जो बरकर का दर्जा और नियूनतम वेतन और सामाजिक सुरच्छा लाब ये 45 वा स्रमसम्मेलन ने ओल्ड़ी इसका सिफारिश है वो लेकिन सरकार लागू नहीं कर रहे है तो ये मांगों को लेके बहुत बड़ा आंदोलन चेड़ रहे है देश भर में कार्यकरताओं को आज चिन प्राथमिक मुद्धों का सामना करना पड़ रहा है उन्हें समझते हुए C2 के महा सचिफ तपन सेन में अपनी बात रखी The scrapping of the labor courts which want to finish all the labor laws, the rights of the laborers, right to organize, right to collective bargaining, all basic rights which are internationally accepted rights, which are sought to be abolished completely by the labor courts. So we are demanding scrapping of the labor courts. Another major aspect is this mad drive of privatization that is going on. The whole public sector units network in the country practically holds the foundation of the Indian economy and upon which the private, other private sector industries are also flourishing. They give us the infrastructure, they give us the basic key material of the industrial production. These are all given by the public sector. Now, they are being sought to be totally privatized. Atrocious projects are being undertaken by the government. Latest is the national monetization pipeline which aims at earlier privatization means in lieu of money you purchase a PSU. Now, it is not that. The entire infrastructure public sector are being handed over to the private sector free of cost, allow them to earn revenue, keep them a major part of it and share only a small part of the government. They have declared, created a public sector, national land monetization corporation and these newly created public sector will preside over the process of selling the land assets with all the public sector and departmental undertakings. All India Agricultural Workers Union That, what we have to ask for this policy, is still a policy order, and how this is, in any case, is possible to make a work of the government and the public sector that has been created as a federal government filter. से मंद्रेगा को खतम करने के लिए कोशिश कर रही है हम सब जानते हैं कि पिछले बजट में इसमें बड़ी कटोटी की गई है जितना पैसा पिछले वर्ष खर्च किया था एक लाग क्रोड के आसपास उससे कम करके रिवाइस बजट से कम करके 73,000 क्रोड के आसपास कर दिया हैं उससे ये पता चल रहा है कि हर साथ अक्टूबर नवंबर के आसपास सरकार के पास पैसा खर्च हो जाता है और अगले जो चार पांच महीने हैं मुझदूरों को काम के लिए भटकना पड़ता है सरकारी अंकलों के अंसार इतनी सर्पलस जमीन है कि जो खेत मुझदूर है वो जमीन को नियंत्रित करेगा जिस तरह से पंजाब में करनाटका में ये बता दिया है कि आपकी जो पंचायते हैं वो सीधे तोर पर आपके जो कॉर्परेट कंपनियों को अपनी जमीन लीज की उपर दे सकते हैं राज्य सरकार का भी उसमें कोई हिस्षेप नहीं होग और आखिर में ओल इंडिया किसान सभा के जॉइंट सेकरेटरी विजू कृष्णन ने हाल ही में केंद्र सरकार को सौपे गए छे सूत्रिय चार्टर के आधार पर किसानों की मांगों को सामने रखा जो एतिहासिक किसान आंदोलन में हम लोग मांगे रखे थे उसमें तीन किसान विरोधी कानून तो वापस हुए है पर किसानों पर जो मुकद में दर्ज हुआ है उसको वापस नहीं हुआ है वो वापस होना चाहिए किसानों का जो फसल है उसके लिए उत्पादन खर्च से डेड़ गुना दाम देने का बात था उस पर अभी तक कोई कारवाई नहीं हुआ है उसके साथ साथ जो कोविड लॉक्डाउन काल में किसानों का आमदनी बहुत बड़ा नुकसान हुआ है खो बैठे है उनको कम से क हम हर माइना साड़े साथ हजार रुपया एक सहायता देना चाहिए यह मांग है किसान का करजा माफी होना चाहिए यह सबी मुद्धों को लेके उसके साथ साथ खेतमसदूर के लिए जो उनका खास करके नरेगा में जो जिस तरीके से बहुत कम रोजगार के आवसर उसमें दिया जा रहा है हम लोग का मांग है कम से कम 200 दिन का रोजगार और अधिक मजदूरी उसमें देना चाहिए पिछले 7 साल का जो नरेंदर मोधी का सरकार है इसमें कृशी संकट और गहरा हुआ है एक लाग से अधिक किसान और खेत मजदूर खुदकुशी किये है और उसके 38,000 के आसपास देहाडी मजदूर भी खुदकुशी करने में मजबूर हुए है इन सबी तबकों के मांगों को लेते हुए हम लोग इस हड़ताल में जा रहे है कि मजदूर वर्ग एतिहासिक किसान आंदोलन के दौर में हमारे साथ कंदे से कंदा मिला के उस आंदोलन में भ लोग भी सामिल है